पटना का NMCH और गया का NMCH इस दोनों को फिर से Medicated COVID Hospital बनाने का निर्णे हुआ है जन्सहियों की आवसेक्ता है और जन्सहियों की अपेक्छा है क्योंकि ये ऐसे कारे हैं जिसमें प्रसासनिक आदेश दिया जाती है प्रसासन के आदा मुस्तेदी की जाती है जरूरत पढ़ने पर आवस्यक कानूनी कारवाई भी की जाती है यह जो सबसे महत्वपूर्ण है ट्रेटमेंट ट्रेकिंग टेस्टिंग टेस्टिंग को हम लोगोंने बढ़ाया है ट्रेकिंग ठीक से कर रहे हैं और जो मैंने कहा कि पटना का एन्मच और गया का एन्मच इस दोनों को फिर से डेडिकेटेट कोविड हॉस्पिटल बनाने का निर्णय हुआ है और वहां तुरंत निर्देश करके मरीजों को डेडिकेटेट कोविड हॉस्पिटल के रूप में वहां सुविधाएं दी जाएंगे हलाकि कोविड मरीजों का इलाज वहां रहा है लेकिन पूरी तरीके से उस अस्पताल को डेडिकेटेड कोई अस्पिटल बनाने का निर्णाय किया गया है तेस्टिंग रिपोर्ट आने में बहुत लेट हो रहे हैं कल लोगों ने कहा कि 8-8 दिन तक रिपोर्ट नहीं मिल रहे हैं और हर विवस्थाओं में जदी कहीं भी कोई तूरूटी जैसे आपको जानकारी दे रहे हैं तो हर विवस्थाओं को तुरंट दुरूस्त करने का प्रयास हम सब लोग वार्फूट लेविल पर कर रहे हैं इसके अलावा जो जो गाइडलाइन जारी किये गए हैं सोशल डिस्टेंसिंग और 50% बसों में वह पॉलूर नहीं हो रहा है सर इ जन सहयोग की अपक्षा है क्योंकि यह ऐसे कारें हैं जिसमें प्रसासनिक आदेश दिया जाते हैं प्रसासन के रहा मुस्तहिदी की जाती है जरूरत पढ़ने पर आवस्यक कानूनी कारवाई भी की जाती है लेकिन जन सहयोग बहुत जरूरी है इसलिए जिन विस्यों पे अपने ज्यान दिलाया है उसमें हम आम जनों से भी सहयोग की अपेच्छा करते हैं अर्मी डॉक्टर्स को भी बिलाया जा रहा है वहां पर राज्यसरकार के द्वारा संचालित किया जा रहा है तो वहां भी हम बेड़ों की संख्या और बढ़ा लेंगे और हमें उमीद है क यह जाने के भी जरुवत है देखें लगातार हमारा प्रयास है कि सुविधाओं और व्यवस्थाओं का हम दिस्तार करें और मानिय मुखमत्री जी के अस्तर पे भी सारे चीजों की मॉनिटरिंग हो रही है आप देख रहा हूंगे कि विभिन मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल में बेट की संख्या बढ़ाई जा रही है और आज हम लोगों ने नेड़ने किया है कि यह जो आईजी ये मेंस है इस आईजी ये मेंस में भी आज से पचास बेट कोविट पेसेंट के लिए डेडिकेटेड होगा और उसका पूरा इंट्री पॉइंट और सारा सिस्टम अल हैं साथी जो कैंसर इंस्टिट बना है वहां जो बेड हमारे ठाली है लगबग सो बेड के वहां पर अगले दो से तीन दिनों में वहां पर भी कोविट के मरीजों को रखने और उनके इलाज की समुचित विवस्था शुरू कर दी जाएगी और जो आवस्यक उपकरन चाहि रहा है जो वेंटिलेटर से महत्वपूर्ण करने सारे को इंस्टॉल कराया जा रहा है तो अगले दो तीन दिनों में वहां भी अतिरिक्त सो और बेडों पे यहां सुविदा दी जाएगी इसके अतिरिक्त पटना के एनेंसीट और गया के अनुग्रा नरायन मेडिकल कॉले कर रूप में चिन्हित करके वहां पर कोवीड मरीजों का इलाज सिख्र सुरूख किया जाएगा कर दी बोदी वह अधोरा है कर दी आए अगर कर दो